देखिए दोस्तों, ये अभी हम यहाँ पर हैं, ये आपको सामने खाद नज़र आ रहा होगा। ये खाद बनाया है वेस्टीज के प्रोडक्ट से। वेस्टीज के प्रोडक्ट्स का एक खाद है और ये खाद तैयार है। और इधर जो है ये आ, बहुत बड़े किसान हैं, हमारे डोईवाला ब्लॉक से हैं और सतीश पाल जी इनका नाम है और ये टोटली ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं। इनके बड़े भैया हैं, ये भी ऑर्गेनिक फार्म करते हैं। टोटल प्रोडक्ट ये वेस्टीज के प्रोडक्ट यूज़ करते हैं। और मैं आपको गाय को और चीज़ें दिखाता हूँ कि कितने बढ़िया ये लोग किसान हैं कि ये अपना पूरा खेत अपने सामने करवाते हैं। इनके ये देखिए सामने इनके खेत हैं और ये अभी गेहूँ बोने की तैयारी चल रही है और ट्रेडिशनल तरीके से, मज़े की बात है, अभी भी इन्होंने बैल रखे हुए सिर्फ कुछ खास चीज़ों के लिए कि कैसे बोना है फसल को। और एक चीज़ और दिखाना चाहूँगा, ये आपको दिखा रहा हूँ मैं यहाँ पर बीज। आपको बता दूँगा जी काले काला गेहूँ है और जैसे कि आपको पता है काला गेहूँ बहुत बेहतरीन होता है हेल्थ के लिए, तो ये इतने हेल्थ कॉन्शियस है और सारी चीज़ें ऑर्गेनिक प्राकृतिक तरीके से करते हैं। तो मैं दो मिनट आपकी बात कराना चाहूँगा। यस सतीश पाल जी, थोड़ा सा बताइए सर कि आप
हाँ नमस्कार जी।
नमस्कार सर।
हाँ जी, हम ये ऑर्गेनिक खेती करते हैं और ये गेहूँ की बुआई करा रहे हैं अभी हम और वो अपने वैसे हिसाब से करते हैं, मतलब इंस्ट्रूमेंट मतलब उससे नहीं करते हम, बैल के पीछे ही बोते हैं इसको।
जी। जी।
थोड़ा टाइम तो लगता ही है,
जी।
हाँ जी।
लेकिन इससे ज़रा हमें तसल्ली हो जाती है।
तो सर कितने सालों से आप ये ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहे हैं?
2003 से कर रहे हैं।
2003 से।
जी।
तो अभी ये वेस्टिज के प्रोडक्ट से आप सेटिस्फाई हैं, जो वेस्टिज के प्रोडक्ट ऑर्गेनिक आप यूज़ करते हैं?
जी हाँ जी हाँ।
तो आग, आगे भी आप इस प्रोडक्ट को यूज़ करेंगे?
जी हाँ, कर रहे हैं तो मतलब करेंगे ही। अब एक दो साल में तो पता नहीं लगता किसी चीज़ का, करते करते रहेंगे तो तभी पता लगेगा।
जी जी जी। जी जी जी। जी। ओके, तो सर ये देखिए कि दोस्तों की ये सतीश पाल जी हैं, बहुत बड़े किसान हैं और इन्होंने हमारे प्रोडक्ट को यूज़ किया है, अब लगातार कर ही रहे हैं और बहुत प्राकृतिक तरीके से खेती को करते हैं। आप इनके यहाँ से, आप इनकी अपनी गुड़ की चरखी भी है जिसमें कि आप गुड़ बनवा सकते हैं और पूरा ऑर्गेनिक गुड़ होगा। क्यों सर, ठीक बोल रहा हूँ ना मैं?
जी सर, ऑर्गेनिक गन्ना गन्ना भी और सारी फसल हम ऑर्गेनिक करते हैं।
सारी फसल ऑर्गेनिक करते हैं। गन्ना भी देखिए सामने आपको गन्ने के खेत नज़र आ रहे हैं, सरसों, धान, गेहूँ सब ये गन्ने की फसल भी करते हैं और अपनी चरखी है, जितना गुड़ है सब ऑर्गेनिक है।
सरसों, धान, गेहूँ।
तो यहाँ पर घी भी आपको मिलेगा, सब कुछ जो पशु जो खेतों से निकलती चीज़ें सब आपको ये प्योर फॉर्म में मिलेंगी। अगर जो आपको ऑर्गेनिक चीज़ें लेनी है, हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक चीज़ें, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हम आपको सीधा सतीश पाल जी से मिलवा देंगे। और इनका बहुत बड़े बड़े फार्म हाउस से आपको दिख रहे हैं और ये सारे ऑर्गेनिक हैं। और मैं भी अभी गन्ने के खेत में गया था और मैं आपको बता दूं गैस की गन्ना भी बहुत बेहतरीन हो रखा है इनका। तो ये इनके बड़े भैया सर, आप भी तो पूरा यूज़ करते हैं सारे प्रोडक्ट को, तो आप थोड़ा सा बताएंगे सर ऑर्गेनिक के बारे में, जो लोगों को और जानकारी मिल जाए।
हाँ जी हाँ जी हाँ जी। नहीं, अब फ्यूचर में तो जी ऑर्गेनिक की ज़रूरत है। लोग बाग जो है पेस्टिसाइड और इनका केमिकल यूज़ से जो अनाज है या फसल है कुछ भी, उससे बड़ा नुकसान हो रहा है सेहत का भी लिए। पैदावार तो ज़्यादा हो जाती है लेकिन सेहत के लिए नुकसान है। ज़मीन भी हमारी ख़राब हो रही है। पहले भी हम, हमारे बुज़ुर्ग भी कंपोस्ट से खेती करते थे और भी कुछ नहीं, और उसी से अच्छी फसल लेते थे।
जी।
तो हम तो उसी उसमें चल रहे हैं कि अब ये ज़मीन की जो आदत केमिकल की पड़ी हुई से छूटा दें। अब ये कई साल हो गए, अब तो भगवान की दया से ज़मीन जो है सब ठीक पकड़ कर गई है और ठीक से पैदावार हो रही है। ऑर्गेनिक से अब तो कव, कवर हो गया है जैसे भी।
जी तो देखा अभी इनके बड़े भैया, और मैं आपको दिखाता हूँ कि ये देखो बैल के पीछे ये काली गेहूँ बोई जा रही है। आपको दिखाता हूँ, अगर जो आपको भी बोनी है या इसके बारे में कोई जानना सीखना है, क्योंकि बहुत स्टूडेंट्स को भी ये लोग टीच करते हैं, एग्रीकल्चर के जितने स्टूडेंट आते हैं उनको भी ये लोग पढ़ाते हैं कि कैसे आप ऑर्गेनिक खेती कर सकते हैं, खेती को उन्नत तरीके से कैसे कर सकते हैं। ये आपको दिख रहा होगा कि ये दो लोग मैनुअल तरीके से कर रहे हैं और बैल आगे चल रहा है और उसके पीछे पीछे ये अपना गेहूँ बोते हुए जा रहे हैं। और ये काली गेहूँ है, मैं आपको बता दूँ काली गेहूँ है, हेल्थ कॉन्शियस लोग हैं और बहुत ज़बरदस्त तरीके से इस चीज़ को आगे बढ़ावा दे रहे हैं। तो आप लोग इनसे मिल सकते हैं, हमसे मिल सकते हैं, हमारा कॉन्टैक्ट नंबर ले सकते हैं और हम आपको सतीश पाल से मिलवाएंगे आपको। और जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, क्योंकि एग्री के बारे में हम भी बताते हैं लोगों को, क्योंकि हमारे पास वेस्टिज के एग्री के प्रोडक्ट्स हैं और उसके बारे में हम लोगों को जागरूक कर रहे हैं। तो उसी जागरूक की जो सीरीज़ में ये किस, ये किसान आए हमारे पास दोनों भाई, और बहुत बड़ी खेती है इनकी, दो तीन सौ चार सौ बीघा खेत है इनका, और उसको ये करते हैं, पूरा ऑर्गेनिक करते हैं। तो ये हमारे प्रोडक्ट यूज़ कर रहे हैं और पूरी तरह से सेटिस्फाई हैं हमारे प्रोडक्ट से और अच्छे रिजल्ट्स हैं। तो ये आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये इनका घर दिखा रहा हूँ आपको, दिख रहे हैं सारे इनके पास इंस्ट्रूमेंट्स हैं। इनके पास जो गायें हैं, ये गाय भी जो है, गाय भैंसें हैं, लेकिन ये सारा ऑर्गेनिक चारा खाती हैं, कोई भी केमिकल यहाँ पर यूज़ नहीं होता। तो ये जितनी भी गाय दूध दूध देंगी बिल्कुल प्योर फॉर्म में आपको देती हैं। ये आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, ये गोबर की खाद देखो तैयार है, ये गोबर की खाद है जी। और अभी मैं इनका घर की तरफ भी आपको ले जाता हूँ, वो दिखाऊंगा जी।
गाय हैं, गाय। गाय।
ये देखिए सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं इनके पास, ट्रैक्टर्स भी हैं, दो दो तीन तीन ट्रैक्टर हैं। आप पूरी खेती खुद खड़े होकर करवाते हैं, सबसे बड़ी बात है अपने सामने खेती करवाते हैं, इतना प्यार करते हैं अपनी खेती से और सबको करना भी चाहिए। अब मैं आपको दिखाऊँ, ये इनका घर है, ये सारे इंस्ट्रूमेंट्स हैं यहाँ पर पड़े हुए, इनका घर है। और मैं अभी आपको दिखाता हूँ इनकी कुछ गायों की ब्रीड भी आपको दिखाता हूँ। आप यहाँ से देसी घी भी ले सकते हो, प्योर फॉर्म में देसी घी आपको मिलेगा। ये देखिए गायें हैं इनके पास और ये बहुत अच्छी अच्छी नस्ल की गायें हैं। और ये जो भी दूध देती हैं उसका जो घी दूध सब बनता है जो प्योर फॉर्म में, क्योंकि जो भी ये चारा खा रही हैं इसमें किसी तरह का कोई केमिकल नहीं, क्योंकि इनके पास खुद दो सौ तीन सौ चार सौ बीघा खेती है। तो ये आपको दिखाया मैंने। ओके, मिलते हैं सर फिर अगली वीडियो में। Okay guys, thank you very much.